Hello everyone, I am Doctor Kanishka Kaushik, welcome you all on Toppers Stop. So guys, हमने अपनी लास्ट वीडियो RRB NTPC में डिस्कस किए थे करंट अफेयर जो कि मोस्ट एक्सपेक्टेड थे, बट जिनके फर्स्ट फेज़ के एग्जाम्स हो चुके हैं और जो सेकंड फेज़ में थर्ड फेज़ में जिनके एग्जाम्स हैं, तो उनके लिए आज हम इसमें फर्स्ट फेज़ के जो 28 दिसंबर से 13 जनवरी तक जीएस के क्वेश्चंस हैं बेसिकली वो लेके आए हैं, जो आपको आगे हेल्प करेगा कि किस तरीके के क्वेश्चंस आए और मे भी ऐसा हो सकता है कि कुछ क्वेश्चन इसी से रिपीट हो जाए, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले है, तो इसे एंड तक देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पे जीएस का था गिवन फेज वन में, वो था कि who is the ICC cricketer of the year 2020, Virat Kohli. तो ये बहुत कॉमन सा, बहुत सिंपल फॉर्म ऑफ क्वेश्चन है जो आपसे पूछा गया है, तो आपको इनका नाम याद रखना है विराट कोहली का। अब एक थोड़ा सा टफ क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है क्रिकेट से ही रिलेटेड कि जो फर्स्ट इंटरनेशनल क्रिकेट मैच था वो किसके बीच में खेला गया था। तो देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो दो फॉर्म में आपसे पूछा जा सकता है। अगर फेज़ वन में आपसे ये पूछा है कि किस कंट्रीज़ के बीच में खेला गया था, तो अगले फेज़ टू में या फेज़ थ्री में ये पूछा जा सकता है कि कहाँ पे खेला गया था या कौन से ईयर में खेला गया था, तो वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगी। तो देखिए first ever international cricket game जो था वो यूएसए और कनाडा के बीच में खेला गया था। ये तो हो गया इस साल का क्वेश्चन, मतलब कि फेज़ वन का क्वेश्चन। अब आपको क्या याद रखना है कि कौन से ईयर में खेला गया था, तो 1844 में खेला गया था। और कहाँ खेला गया था, तो ये Saint George cricket club New York में खेला गया था। और यहाँ पे जो बेसिकली टीम थी लीडिंग वो इंग्लिश प्रोफेशनल्स थे। तो आपको ये दोनों पॉइंट्स जो हैं वो अच्छे से याद रखने हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट हम देखते हैं, तो इसमें पूछा गया है कि when did Indian hockey team last won gold medal in which Olympic. तो लास्ट ओलंपिक कौन सा ऐसा था जिसमें कि इंडियन क्रिकेट टीम ने गोल्ड मेडल जीता था, तो यहाँ पे 1980 में जो ओलंपिक्स हुए थे उसमें इंडियन टीम ने गोल्ड मेडल जीता था और 29 जुलाई को वो हेल्ड होते। नेक्स्ट देखते हैं Karnam Malleswari is associated with which sport. तो ये पर्सनैलिटी है, इनसे पूछ, इनके बारे में पूछा गया है कि ये कौन से स्पोर्ट्स में है, तो ये वेट लिफ्टिंग से एसोसिएटेड है। नेक्स्ट देखते हैं कि ऐसी कौन सी फर्स्ट इंडियन लेडी है जो कि एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल लेके आई है, तो उनका नाम है कमलजीत संधू। तो इनका नाम अच्छे से याद रखिएगा, मे बी आपसे दोबारा रिपीट किया जा सकता है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि first Indian hockey player to awarded Padmashri was Balbir Singh Dosanjh. तो इनका नाम भी अच्छे से याद रखिएगा आप। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन कि Rabindranath Tagore won the Nobel Prize in which year. तो आप इसको 1930 जो है ये ईयर अच्छे से याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं कि India's flag bearer of Asian Games 2018 was Neeraj Chopra. तो देखिए ये तो आपके सिंपल फैक्ट्स है, ये आपको रटने पड़ेंगे, बट आगे अगर ऐसा कुछ समझाने वाला होगा तो वो भी मैं आपको साथ के साथ समझाती जाऊंगी। अब उसके बाद नेक्स्ट अगेन फैक्चुअल क्वेश्चन आता है कि who was the winner of T twenty world cup 2007। तो देखिए आपको जो है क्रिकेट से रिलेटेड और स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो न्यूज़ है वो अच्छे से याद रखनी है, क्योंकि उससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ पे आ रहे हैं। जैसे कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का पूछ रहे हैं या किसी और वर्ल्ड कप का आपसे पूछा जा सकता है, किसी और गेम का, तो ये आप याद रखिएगा। तो इसका आंसर है इंडिया 2007 में इंडिया ने वर्ल्ड कप जीता था। नेक्स्ट है IPL 2020 was hosted by which country. तो कौन सी कंट्री ऐसी थी जिसमें कि आईपीएल 2020 हुए थे, तो वो थी यूएई। नेक्स्ट आता है Khelo India 2020 was held in. तो पूछा गया है कि जो खेलो इंडिया 2020 है वो कहाँ पे हुआ था, तो ये गुवाहाटी असम इंडिया के अंदर हुआ था। तो गुवाहाटी कहाँ पे, असम के अंदर, तो गुवाहाटी असम इंडिया आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड जो 2020 के थे वो किस किस स्पोर्ट्स पर्सन को दिए गए हैं। तो यहाँ पे देखिए डिफरेंट डिफरेंट स्पोर्ट्स से जो है यहाँ पे पर्सनैलिटीज़ को लिया गया है, जिसमें कि क्रिकेट से फेमस रोहित शर्मा को लिया गया है। वहीं पे पैरा ओलंपिक हाई जंप को अगर हम देखते हैं तो मरियप्पन तंगवलू को लिया गया है। टेबल टेनिस की बात करते हैं तो मनिका बत्रा को लिया गया है। रेसलिंग की बात करते हैं तो विनेश फोगाट को लिया गया है। और अगर हॉकी की बात करते हैं तो रानी रामपाल को। तो देखिए ये क्या होगा कि अगर आप इस चीज़ को बार बार रिवाइज करते हैं तो आपको ईजिली ये सब याद हो जाएगा, बस आपको एक रिवीजन रखनी है अपनी रेगुलर बेसिस पे। नेक्स्ट देखते हैं कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स 2021 जो है वो किसके थ्रू होस्ट होंगे। तो सेवन्थ, पहली बात तो याद रखिएगा कि ये जो कॉमनवेल्थ यूथ गेम होगा 2021 का ये सेवन्थ है सीरीज में, मतलब इससे पहले छः जो है कॉमनवेल्थ गेम्स यूथ के हो चुके हैं। ये फर्स्ट अगस्त से सेवन अगस्त तक होगा 2021 में, तो ये डेट भी आपको याद रखनी है। और ये ट्रिनिडाड एंड टोबागो इन जगह पे होगा। बट अब देखिए ये जो 2021 में होने वाले थे ये पोस्टपोन होके 2023 तक हो गए हैं, तो अब ये 2021 में नहीं होंगे, ये होंगे 2023 में, बट जो प्लेस होगा वो सेम रहेगा। नेक्स्ट देखते हैं कि यूएन ससकवा अवार्ड जो है 2019 का वो किसको दिया गया था। तो प्रमोद कुमार मिश्रा जो हैं इनको ये अवार्ड दिया गया था। और ये बेसिकली जो अवार्ड होता है, दूसरा क्वेश्चन आपसे बन सकता है कि ये अवार्ड किस कैटेगरी का होता है, तो ये डिजास्टर रिस्क मैनेजमेंट में अवार्ड दिया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं कि लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम जो है इंडिया का वो क्या है, तो वो है मोटेरा स्टेडियम अहमदाबाद। इसकी एक बार मैं आपको फोटो दिखा देती हूँ। तो दिस इज़ द स्टेडियम जो लार्जेस्ट है इंडिया का, ये अहमदाबाद के अंदर सिचुएटेड है। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि कहाँ पे लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम है, तो आपको अहमदाबाद का नाम भी याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं कि which state will organise Khelo games. तो देखिए हरियाणा जो है वहाँ पे Khelo India youth games organise किए गए हैं, इसका फोर्थ एडिशन किया गया है, एक ये पॉइंट याद रखना है और हरियाणा आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं कि colour of fertiliser revolution in India, मतलब देखिए क्या होता है कि जैसे कि ग्रीन रेवोल्यूशन था तो वो किससे रिलेटेड था आपका? एग्रीकल्चर से रिलेटेड था, ठीक है। मिल्क प्रोडक्शन के लिए वाइट रेवोल्यूशन कहा गया था, तो वैसे ही फर्टिलाइजर रेवोल्यूशन के लिए ग्रे रेवोल्यूशन वर्ड दिया गया था। इसको आप कैसे याद करेंगे कि रेत जो होता है उसमें प्लांट नहीं उग पाता है, रेत का कलर क्या होता है? ग्रे कलर होता है, तो उसमें आप फर्टिलाइजर ऐड कर देते हैं तो प्लांट उग जाता है। तो इसको आप इस तरीके से याद रखिए कि फर्टिलाइजर रेवोल्यूशन जो है उसको ग्रे रेवोल्यूशन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, दोनों के दोनों साइंस की कैटेगरी से है। तो the chemical formula of hard water जो है वो एच टू ओ, तो ये तो हमें बेसिक क्लासेस से पता है कि एच टू ओ जो होता है वो वाटर का, चाहे वो हार्ड वाटर हो या फिर सॉफ्ट वाटर हो, उसका सेम ही फॉर्मूला होता है। नेक्स्ट देखते हैं यूज ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, तो ये भी हमने अपनी सिक्स सेवन्थ क्लास में पढ़ा था, ampere is unit of electric current. Next देखते हैं कि जो भोपाल गैस ट्रेजेडी है, ये देखिए ये बहुत ही एक फेमस ट्रेजेडी है जिसमें कि हर कंपटीशन एग्जाम में इसके बारे में पूछा जाता ही जाता है। तो कौन सी गैस यहाँ पे लीक हुई थी, तो वो थी मिथाइल आइसोसाइनाइड। इसका नाम जो है आपको धीरे याद हो जाएगा अगर आप दो तीन बार उसको रिपीट करेंगे तो। नेक्स्ट है टीयर गैस केमिकल नेम। देखिए टीयर गैस जो है अभी भी न्यूज़ में होती है कि जब कभी भी कोई प्रोटेस्ट हो रहा होता है तो पुलिस क्या करती है, टीयर गैस रिलीज कर देती है। तो टीयर गैस का केमिकल नेम क्या है, टू क्लोरो बेंजाइल अमोन बेंजाइल मेलोनोनाइट्राइल। तो ये वाला जो नाम है आपको थोड़ा मुश्किल है, तो यहाँ पे आप कैसे करेंगे कि इनको डिवाइड करेंगे, क्लोरो को डिवाइड कर देंगे, फिर जो है आप बेंजाइल को कर देंगे डिवाइड, फिर मेलोनोनाइट का कर देंगे। तो इस तरीके से चार वर्ड्स के फॉर्म में आप इसको याद कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं कि which country develop first COVID nineteen vaccine. तो रशिया जो है उन्होंने फर्स्ट कोविड नाइन्टीन वैक्सीन जो है उसको डिस्कवर किया है और उसका नाम है स्पुतनिक फाइव। तो देखिए ये क्वेश्चन जो है आपको दो फॉर्म में आ सकता है, सीधा आपसे वैक्सीन का नाम भी पूछा जा सकता है या फिर कंट्री का नाम भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं कि लोअर जो इज कॉल्ड. तो देखिए जो क्या होता है, पहले मैं आपको ये दिखा दूँ। ये एक ह्यूमन स्कल है, आ, मतलब कि फेस का जो अंदर स्केलेटल होता है वो होता है। तो ये जो हमारा ऊपर वाला जिसको आप एक कॉमन लैंग्वेज में जबड़ा कहते हैं तो इसको मैक्सिला कहते हैं, और ये जो नीचे वाला पोर्शन होता है जिसको हम हिला डुला सकते हैं, मतलब नीचे वाला होता है, उसको हम मैंडिबल कहते हैं। तो यहाँ पे पूछा गया है कि जो लोअर जो है वो क्या है, तो this is mandible. Lower jaw को मैंडिबल कहते हैं। एक चीज़ और आपको याद रखनी है कि जो ऊपर वाला पार्ट होता है वो मैक्सिला होता है, पर ये मूव नहीं हो सकता है, पर जो लोअर पार्ट मैंडिबल होता है वो मूवेबल लोअर पार्ट होता है। तो आप इसको सुनते सुनते भी आप देख लीजिए कि आप ऊपर के पार्ट को नहीं ला सकते, नीचे वाले पार्ट को ला सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि the working principle of a washing machine is. तो इनसे पूछा गया है कि जो वॉशिंग मशीन है वो कौन से प्रिंसिपल पे काम करती है, मतलब क्या उसका फिनोमिना होता है काम करने का। तो उसका आंसर है सेंट्रीफ्यूगेशन। सेंट्रीफ्यूगेशन नाम याद रखना है आपको, उसका मैं एक बार बता देती हूँ कि ये एक सेपरेशन प्रोसेस होता है जिसमें कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो है उसको यूज़ किया जाता है, जिससे कि पार्टिकल्स जो होते हैं उनका सेटिंग रेट, मतलब कि नीचे जमा होने का रेट जो है वो बढ़ जाता है। नेक्स्ट देखते हैं कि सलाइवरी ग्लैंड्स जो होते हैं वो क्या होते हैं। देखिए सलाइवरी ग्लैंड्स पहले आप समझिए।
हमारे माउथ के अंदर जो है वो सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं। सलाइवा क्या होता है, जिसको आप सिंपल लैंग्वेज में थूक कहते हैं, या फिर हमारे माउथ के अंदर जो पानी होता है, ठीक है। तो सलाइवरी ग्लैंड्स पूछे गए हैं कि किससे बने होते हैं। तो सलाइवरी ग्लैंड्स जो हैं वो एक सिक्रीटरी यूनिट्स, क्योंकि देखिए सिक्रीशन क्या होता है, किसी चीज़ का निकलना, बाहर निकलना, रिलीज होना, ठीक है। तो सलाइवा जो होता है वो सलाइवरी ग्लैंड से रिलीज होता है, जिसको हम एसिनाई कहते हैं। और ये एसिनाई जो होता है वो एसिनर सेल से बना होता है, जो कि सीरस या म्यूकस हो सकता है। सीरस और म्यूकस का क्या मतलब होता है, ये जो स्पेलिंग है ये यहाँ पे गलत है, सीरस की स्पेलिंग नहीं होती है। तो सीरस जो है वो होता है जो कि थोड़ा लिक्विड कंसिस्टेंसी में होता है, और म्यूकस जो होता है जो थोड़ा सा थिक सलाइवा होता है। तो ये थिन होता है और ये थिक होता है। नेक्स्ट देखते हैं कि who is the writer of origin of species, ये भी आपका साइंस से हो गया, बायोलॉजी से रिलेटेड है। चार्ल्स डार्विन जो है वो ओरिजिन ऑफ स्पीशी बुक के राइटर है। नेक्स्ट करते हैं विटीकल्चर कि विटीकल्चर देखिए किसी भी चीज़ को उगाने का जो एक मीडियम होता है या एक तरीका होता है उसके लिए हम कल्चर वर्ड यूज़ करते हैं, ठीक है। तो विटीकल्चर क्या होता है, जब हम ग्रेप्स को इस तरीके से ग्रुप में उगाते हैं वाइन प्रोडक्शन के लिए या फिर जो वाइन ग्रोइंग होती है उसको हम विटीकल्चर कहते हैं। तो that is cultivation and harvesting of grapes. Next देखते हैं कि बाइल जूस जो है वो कौन से ऑर्गन से सिक्रीट होता है। तो बाइल जूस जो है वो लीवर से होता है। आपने देखा होगा कि मतलब कि अगर हमारा जब खाना डाइजेस्ट होता है तो उसको हम हिंदी भाषा में कहते हैं कि पित्त जो है वो उसको डाइजेस्ट कर रहा है। तो ये जो पित्त होता है ये बाइल जूस ही होता है जो कि बाइल लीवर के थ्रू सिक्रीट होता है और वो सिक्रीट होकर इंटेस्टाइन्स के अंदर चला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये साइंस से भी रिलेटेड, ज्योग्राफी से भी रिलेटेड है। तो स्मॉलेस्ट प्लैनेट कौन सा है, तो वो है मरकरी। आपको इसको आप याद रखना है कि जो फर्स्ट प्लैनेट है हमारे सन के पास मरकरी, वो स्मॉलेस्ट प्लैनेट है। नेक्स्ट देखते हैं कि a group of dolphin is called, तो मतलब कि अगर बहुत सारी डॉल्फिन एक साथ एक ग्रुप में पाई जाती हैं और उनका नंबर जो है वो ट्वेल्व डॉल्फिन एटलीस्ट होते हैं तो उसको हम पोड कहते हैं। तो सोशल ग्रुप ऑफ डॉल्फिन को हम क्या कहेंगे, पोड कहेंगे। Next question is polio vaccine was developed by whom. तो इसमें पूछा गया है, सिंपल क्वेश्चन फैक्चुअल है कि पोलियो वैक्सीन किसने डिस्कवर की थी, doctor John Salk and the doctor Albert Sabin. तो इन दोनों ने इनको डिस्कवर किया था। Next question is which country is completed the first human trial vaccine for COVID nineteen, तो अगेन इज रशिया, जो कि हमने पहले भी डिस्कस किया था। Next question and last slide है ये यहाँ पे, तो chemical name of laughing gas is nitrous oxide. तो देखिए टीयर गैस के ऊपर भी क्वेश्चन है और लाफिंग गैस के ऊपर भी है, तो इन दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इसको डिस्टिंग्विश करके अच्छे से याद कीजिएगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है pH of human blood is, तो पीएच जो है ह्यूमन ब्लड का वो होता है सेवन पॉइंट फोर, जो कि एक स्लाइटली अल्कलाइन रेंज में आता है, मतलब कि बेसिक रेंज में जाता है। तो ये वाला आपको पीएच याद रखना है। इसी के साथ हमारी ये वीडियो कंप्लीट हुई। अगर आप ऐसी और वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much.